साथियों, प्रत्येक जीवित कोशिका में एक अत्यंत पतली, लचीली कोशिका झिल्ली होती है, जिसे जीवद्रव्य झिल्ली भी कहते हैं। यह झिल्ली कोशिका अंतर्वस्तुओं को बाह्य वातावरण से अलग करती है। यह जंतु कोशिकाओं की सबसे ऊपरी परत है। पादप कोशिकाओं में यह झिल्ली कोशिका भित्ति के नीचे स्थित रहती है। यह वर्णात्मक रूप से पारगम्य होती है, क्योंकि यह विलायक अणुओं तथा कुछ चुने हुए विलेय अणुओं को ही अपने में से होकर गुजरने देती है। यह पारगम्य झिल्ली जो अपने में से होकर सभी प्रकार के अणुओं को गुजरने देती है, उससे भिन्न होती है। जल अथवा विलायक के अणुओं की वर्णात्मक रूप से पारगम्य झिल्ली के आर पार उच्च सांद्रता के क्षेत्र से निम्न सांद्रता क्षेत्र की ओर गति करना परासरण ऑस्मोसिस कहलाता है। यह दो प्रकार का होता है, अंतःपरासरण तथा बहिःपरासरण। कोशिका में जल का प्रवेश अंतःपरासरण एंडोस्मोसिस है, जबकि कोशिका से जल का बाहर की ओर गति करना तथा बाह्य विलयन में मिलना वही परासरण एक्सऑस्मोसिस है। अतः PRASARAN KI PARIGHATNA तभी संभव है जब कोशिका को अल्प परासरी विलयन हाइपोटोनिक विलयन में रखा जाता है। वही परासरण तभी होता है जब कोशिका को अति परासरी हाइपरटोनिक विलयन में रखा जाता है। PRASARAN KI PARIGHATNA को हम आलू में भी देख सकते हैं। आज हम अंडे से ये प्रयोग करेंगे। इसके लिए जो आवश्यक सामग्री है वो इस प्रकार है। दो कच्चे अंडे, तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, नमक या चीनी का 25% सांद्रता का विलयन। इस विलयन को बनाने के लिए हम 25 ग्राम नमक या चीनी को 100 ml जल में घोलते हैं। बीकर, पेट्री डिश, स्पैचुला। आइए ये प्रयोग करते हैं। इस प्रक्रिया को देखने के लिए हम दो कच्चे अंडे लेंगे। दोनों अंडों को अलग-अलग बीकर में रखे हुए तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल में डालेंगे। बीकर में हम तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल पहले डाल लेते हैं।
सावधानी पूर्वक अंडे को अम्ल के बीकर में डालेंगे। ध्यान रहे कि हाथ इसमें ना छुए। अम्ल में डालते ही अंडे में झाग बनने लगता है, जिससे इसका जो कैल्शियम क्लोराइड का छिलका है वो अम्ल में घुलने लगता है। जब अंडे का छिलका कैल्शियम क्लोराइड पूरी तरह से अम्ल में घुल जाएगा तो उसी बीकर में अंडों को भली भांति जल से धो लेंगे। इस प्रक्रिया को तब तक दोहराते रहें जब तक अम्ल पूर्णतः निकल न जाए। अब छिलके रहित अंडे का निरीक्षण करें। ये छिलका रहित अंडा तैयार है। दोनों छिलका रहित अंडों को अलग-अलग बीकर में रखें। एक बीकर में जल डालेंगे और दूसरे बीकर में 25% सांद्रता का नमक का विलयन लिया है हमने। अब इन अंडों को हम जल में और 25% सांद्रता के विलयन में छोड़ देंगे। ये कम से कम चार घंटे के लिए रहेंगे और कुछ अंतराल के बाद दोनों अंडों को बारी-बारी से निरीक्षण करते हैं। इस अंडे को हमने जल में रखा हुआ है और इसे हमने 25% सांद्रता के नमक के विलयन में रखा गया है। थोड़े-थोड़े समय अंतराल के बाद हम इन्हें इनका निरीक्षण करेंगे, इनमें क्या परिवर्तन आया। लगभग चार घंटे के बाद इनमें परिवर्तन साफ दिखाई देता है। छिलका रहित अंडा जो पानी में है वह फूल गया है और छिलका रहित अंडा जो नमक के विलयन में है वह सिकुड़ गया है।
इस परिणाम का कारण क्या है? पहले बीकर में जल अणुओं की सांद्रता अंडे के भीतरी जल के अणुओं की सांद्रता से ज़्यादा है, इसीलिए बाहर का पानी अंडे के अंदर प्रवेश कर गया। पानी का जब ज़्यादा सांद्रता से कम सांद्रता में जाना अंतः परासरण कहलाता है। दूसरे बीकर में जल सांद्रता छिलका रहित अंडे में ज़्यादा है, इसीलिए अंडे के अंदर का पानी बीकर में आ गया, इसे वही परासरण कहते हैं। इस प्रयोग को करते समय हमें जो सावधानियाँ बरतनी है वह तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का प्रयोग सावधानी से करना चाहिए, अन्यथा अंडे की झिल्ली सुरक्षित नहीं रहेगी। अम्ल हाथों पे ना लगे। अंडे को जब छिलका निकल जाता है तो उसको सावधानी से पानी से धोना चाहिए। धन्यवाद।